Welcome friends, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Call To Action के बारे में कि Call To Action क्या होता है, हमें अपने वेबसाइट में इसे कैसे यूज़ करना चाहिए और ये कितना इंपॉर्टेंट है हमारी वेबसाइट के लिए। और अभी तक आप लोगों ने अगर ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। CTA होता क्या है? CTA का मतलब है Call To Action. अगर हम लोग CTA देखें तो CTA का हर जगह अपना Importance है, चाहे आप वेबसाइट पे देख रहे हो, चाहे ये ऑफलाइन मार्केटिंग में देख रहे हो या टीवी एड्स में देख रहे हो, कहीं भी देख रहे हो, हर जगह CTA होता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि आप अपने विजिटर्स को बता रहे हैं कि आपको क्या एक्शन लेना है। जैसे सपोज आपने वेबसाइट खोला, वहाँ पे रहता है कॉल now. Call now क्या है? वो एक तरह का CTA है। या आपका वहाँ पे रहता है फिल this form, वो क्या है? वो भी एक तरह का CTA है। और ये जो CTA है ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब एक यूज़र आता है और यूज़र को अब आगे क्या करना है ये चीज़ जो है ये यूज़र को सोचना ना पड़े, आप उसे खुद से बताएं कि आगे क्या करना है। और कभी ऐसा होता है कि अगर यूज़र को सोचना पड़ जाए कि अब मुझे क्या करना है, यानी कुछ ना कुछ वहाँ पे प्रॉब्लम है, क्योंकि हम लोग CTA या Call To Action से क्या करते हैं, एक विजिटर जो पहली बार मेरे वेबसाइट पे आया है उसे हम लोग नर्चर करते हैं, अपने फनल में लेके आते हैं, उसके बाद हम लोग सेल करते हैं। तो ये जो पूरा प्रोसेस है, इस पूरे प्रोसेस में हम लोग डिफरेंट लेवल पे डिफरेंट Call To Action रखते हैं। जैसे हम लोग फॉर एग्जांपल लेके समझते हैं, अगर कोई आपके वेबसाइट पे पहली बार आया है, या सपोज मैं एग्जांपल लेके चलता हूं कि मेरी वेबसाइट पे अगर कोई भी पहली बार आया है Digital Marketing कोर्स पटना या Digital Marketing कोर्स सर्च करते हुए, तो मैं उसे क्या पिच करूंगा? मैं उसे डायरेक्टली नहीं पिच करूंगा कि बाय my course या मेरे कोर्स में ज्वाइन करो, नहीं, मैं वो पिच नहीं करूंगा। मैं क्या करता हूं, मैं उसे बोलता हूं कि आप मेरे फाइव डेज जो फ्री डेमो क्लास है उसके लिए रजिस्टर कीजिए, और ये बिल्कुल फ्री है। इससे क्या होता है, मैंने क्या किया, मेरे लिए Call To Action क्या हो गया यहाँ पे, वो जो लीड फॉर्म है वो मेरे लिए Call To Action है, क्योंकि एक विजिटर आया, उस वो क्या करेगा, उस फॉर्म को फिल करेगा। अब क्या है कि वो जब फॉर्म फिल कर लेता है उसके बाद मैं उसे मेल भेजना स्टार्ट करता हूँ, और ये मेल तब तक जाता रहता है, मैं उसे नर्चर करता हूँ, बताता हूँ, टेस्टिमोनियल्स दिखाता हूँ, अचीवमेंट्स दिखाता हूँ, कोर्स के बारे में बताता हूँ, और उसके बाद मैं एक पर्टिकुलर डेमो क्लास लेके चलता हूँ। वो फाइव डेज़ का डेमो क्लास है जिसमें डेली उसे कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन दिया जाता है, क्या होता है Digital Marketing, कैसे करते हैं, एफिलिएट मार्केटिंग क्या होता है, ये सारा चीज़ सिखाया जाता है। और ये एक तरह का प्रोसेस है कि मैंने अपने लीड को नर्चर किया, यानी कि उसे इन्फॉर्मेशन दे रहा हूं मैं उसे, और उसे अपने कस्टमर में कन्वर्ट कर रहा हूं। और ये जो फाइव डे का डेमो क्लास खत्म हो जाता है उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, उसे कोर्स पेश करते हैं। वहाँ पे मेरा Call To Action दूसरा होता है, वहाँ पे स्कैरसिटी क्रिएट करके Call To Action होता है कि वो मेरे प्रोडक्ट को परचेज करे। और ये जो फ्लो है Call To Action का, ये हर जगह अप्लाई होता है।
हर लेवल पे Call To Action डिफरेंट होता है। It depends totally upon visitor, आपका विजिटर उस समय किस स्टेज में है। ये तो विजिटर आपको नहीं जानता है उस स्टेज में, ये आपके विजिटर से थोड़ा एक्वेंटेंस है, मतलब विजिटर आपको थोड़ा बहुत जानता है, उस केस का Call To Action कुछ और होगा। और एक Call To Action जब विजिटर आपको अच्छी तरह से जानता है उस समय आप Call To Action क्या करेंगे। अगर हम लोग Call To Action का कुछ एग्जाम्पल देखें तो एग्जाम्पल वर्ड्स में क्या होगा, register now, click for more info, donate now, download this form, fill this form. ये सब सारा क्या है, Call To Action का वर्ड्स है जिसके साथ आप कुछ ना कुछ ऐड करते हैं। जैसे कि मेरा जो Call To Action है क्या, register now for five day free demo class. तो मैं रजिस्टर नाउ के साथ five day free demo class add कर रहा हूँ, इंसेंटिव ऐड कर रहा हूँ ताकि वो ये कोर्स ज्वाइन करे। अगर आप इस तरह का देखेंगे, कहीं भी ऐड देखेंगे, कोई भी वेबसाइट होगा, हर जगह उनका एक Call To Action होगा। पर जब हम लोग Call To Action use करते हैं अपने वेबसाइट में तो कुछ बातों का ध्यान रखते हैं। एक, जनरली क्या बोला जाता है कि Call To Action हमेशा नीचे रखना चाहिए, पर वो उस कंडीशन में जब यूज़र को आप बहुत इन्फॉर्मेशन दे रहे हो, वो इन्फॉर्मेशन पर ग्रास्प कर ले, उसके बाद Call To Action दे। या बहुत लोग क्या करते हैं, हम लोग स्टार्टिंग में ही Call To Action देते हैं, क्योंकि वो डिपेंड करता है आपका जो विजिटर है वो उस चीज़ के बारे में कितना जानता है। अगर आप कुछ फ्री में दे रहे हैं तो ऑब्वियस है आप टॉप में भी दे सकते हैं, क्योंकि फ्री में मैक्सिमम क्या लोग साइन अप कर लेते हैं। या कुछ पेड है, या सपोज आप सब्सक्राइब करने बोल रहे हैं, तो ये हम लोग क्या लास्ट में आके देते हैं। पर हमेशा हमें ध्यान देना है कि अगर आप एक पेज में बहुत ज़्यादा मल्टीपल CTA नहीं यूज़ करें, मतलब डिफरेंट उसी पेज में आप बाय now भी यूज़ कर रहे हैं, उसी पेज में आप रजिस्टर नाउ भी यूज़ कर रहे हैं, उसी पेज में आप for click for more info भी यूज़ कर रहे हैं, तो इससे क्या होता है यूज़र को समझ में नहीं आता है कि आखिर वो क्या करे। इसीलिए हमें Call To Action जो होता है वो सिंपल रखना चाहिए और ये समझ के रखना चाहिए कि मेरा जो विजिटर है वो अभी किस स्टेज में है, वो अभी एज अ फ्रेशर है, मतलब फ्रेशर मतलब वो मेरे बारे में कुछ नहीं जानता है, या एक्वेंटेंस स्टेज में है कि वो मुझे जान रहा है, या एक ऐसे लास्ट स्टेज में जहाँ पे वो परचेज करेगा। इसके अकॉर्डिंग हमें Call To Action रखना चाहिए। तो ये ओवरऑल समरी है CTA का, ये हमें अपने वेबसाइट में यूज़ करना चाहिए और हमेशा हमें ध्यान देना चाहिए कि CTA use करें, क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं जो बोलते हैं कि अगर यूज़र मेरे वेबसाइट पे आ रहा है तो उसे पता है उसे क्या करना है। अगर ये सोच के अगर आप CTA नहीं डाल रहे हैं तो ये गलत कर रहे हैं, क्योंकि मैक्सिमम यूज़र को पता नहीं होता है कि अब उन्हें क्या करना है, या हम लोग चाहते हैं कि हमारा विजिटर कैसे बिहेव करे, ये टोटली डिपेंड करता है CTA पे। अगर आप CTA ठीक से यूज़ करेंगे तो आप अपने विजिटर का जो फनल का स्टेज है वो आप प्रॉपर फॉलो करेंगे। अब उसी तरह है कि सपोज आप ऐसे रास्ते में जा रहे हैं जिनको आपको कोई डायरेक्शन नहीं मालूम है किधर जाना है नहीं जाना है, अगर वहाँ पे हर डायरेक्शन थोड़े दूर पे अगर मार्क दिया हो, एरो मार्क की लेफ्ट, यहाँ से राइट मोड़ना है, यहाँ से लेफ्ट जाना है, तो क्या होता है यूजर डेस्टिनेशन पे पहुँच जाता है। सेम CTA के साथ है। CTA भी एक तरह का बुलेटिन बोर्ड है या मार्कअप है, जो फ्रेशर है, जो प्रॉपर आपका एक तरह का विजिटर है, वो कन्वर्ट करता है आपके कस्टमर में, तो वो किस कैसे रास्ते से मूव करेगा ये आप डिसाइड करते हैं और आप कंट्रोल करते हैं। इसीलिए अपने वेबसाइट पे CTA का Importance बहुत है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप लोगों को CTA समझ में आया होगा कि Call To Action क्या होता है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर शेयर करें। और आप चाहते हैं Digital Marketing सीखना तो आप हमारा कोर्स ट्राई कर सकते हैं, digital marketing course from zero to hero. मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, bye.